गाइस आपके स्क्रीन पे ये रहा। Which of the choose a synonym of the given word. Considerate का सिनोनिम बताएंगे, एग्रीएबल, काइंड, लाइक माइंडेड या फिर thoughtful. What is the synonym of, what is the synonym of considerate? ठीक है, एग्रीएबल है, काइंड है, लाइक माइंडेड है या फिर थॉटफुल है। चलो जल्दी जल्दी फटाफट आप सब लोग स्पीड से अपना आंसर देना चालू करेंगे, टाइम वेस्ट कोई नहीं करेगा, मुझे सबके आंसर्स चाहिए। और उससे पहले आप अपने सेशन, इस शेयर, सेशन को शेयर कर दो, अपने फ्रेंड्स को इन्फॉर्म कर दो कि यार क्लास चल रही है, आप लोग जल्दी जल्दी फटाफट सारे आ जाएं। ओके चलिए जी, तो correct guys, agreeable, kind, agreeable होता है, काइंड होता है, काइंड मीन जेनरस, उदार होना, ठीक है, उदार होना, लाइक माइंडेड सेम सोच का होना या फिर थॉटफुल होना, ठीक है, यस। तो करेक्ट आंसर गाइस आप काफ़ी लोगों का आ चुका है। तो कॉन्सिडरेट का सिनोनिम गाइस क्या होगा? So synonym of considerate is, अरे उसमें ना ऊपर नीचे हो गया है, ओके चलो जी मैं ऐसे ही बता दूं बिना आंसर दिखाए। चलो तो कंसिडरेट का सिनोनिम हो जाएगा थॉटफुल। जब आप किसी चीज़ को कंसिडर करते हैं ना गाइस, किसी चीज़ को कंसिडर करते हैं, considerate is when you are, जब इसमें सो, आ, सोच विचार कर रहे हैं, that is your answer. Okay next question में मूव करते हैं गाइस, इररेजोल्यूट। इररेजोल्यूट का सिनोनिम बताएंगे। अनडिसाइडेड मतलब कि आप डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि क्या करना है, ठीक है, समथिंग अनडिसाइडेड स्टेट में है। एंग्री is गुस्सा, इग्नोरेंट इज जो चीज़ों को इग्नोर करता है, इग्नोरेंट चीज़ों को ध्यान नहीं देता, इग्नोर करने वाले को इग्नोरेंट कहते हैं। और फर्म is अडिग, है ना, अडिग होना, फर्म होना, स्टेबल होना, ठीक है गाइस। तो क्या आंसर होगा इररेजोल्यूट का? सिनोनिम बताएंगे, अनडिसाइडेड, एंग्री, इग्नोरेंट या फिर फर्म। क्या आंसर होना चाहिए गाइस? Very good. इररेजोल्यूट का मतलब क्या होता है गाइस? इररेजोल्यूट का मतलब होता है जब वो डिसाइड, रेजोल्यूट का मतलब होता है इरादा, है ना, इरादा, पक्का इरादा। रेजोल्यूट का मतलब होता है पक्का इरादा, ठीक है। और अगर उसके सामने आप इर लगा देते हैं, इर लगा देते हैं तो ये इसका ऑपोजिट हो जाता है नॉट डिसाइडेड, ठीक है, इसका ऑपोजिट हो जाता है नॉट डिसाइडेड, डिसाइड नहीं कर पा रहा है, ठीक है। तो आपका एंटोनिम हो जाएगा नॉट डिसाइडेड, इररेजोल्यूट का एंटोनिम हो जाएगा नॉट डिसाइडेड, ठीक है जी। क्लियर है सबको, कोई प्रॉब्लम नहीं, वेरी गुड। तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा अनडिसाइडेड। इग्नोरेंट इज जो इग्नोर करता है, जो चीज़ों को ध्यान नहीं देता, इनडिफरेंट होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं, फ्रूगल, ठीक है। फ्रूगल का सिनोनिम क्या होता है? इकोनॉमिकल, माइजरली, स्प्लेंडेड या फिर हंग्री, है ना। इकोनॉमिकल होना, आ, सोच समझ के खर्चा करना, सोच समझ के, मम्मी लोग इकोनॉमिकल होते हैं, सोच समझ कर खर्चा करते हैं, ठीक है जी। माइजरली इज कंजूस, ठीक है। स्प्लेंडेड इज शानदार, ओके, और हंग्री इज भूखा, ठीक हूँ। चलो सबकी हिंदी मीनिंग लिख दिए फटाफट आप लोगों के लिए। तो फ्रूगल का मतलब गाइस क्या होता है? फ्रूगल होता है कौन? क्या आंसर आ रहा है? कोई ए, कोई B, A B C D, हाँ सारे आंसर दे दो बेटा। ई नहीं है थैंक गॉड, है ना। यस, माइजरली, फ्रूगल इज, मैंने तुम लोग को याद है ट्रिक दिया था, जो मुझसे पढ़ चुके हैं वो लोग इस ट्रिक को जानते होंगे कि जो गर्ल, जो गर्ल हर चीज़ फ्री में मांगती है, है ना, जो गर्ल हर चीज़ फ्री में मांगती है, भैया धनिया दे दो, मिर्ची दे दो, जनरली सारी लड़कियां मांगते हैं ना गाइस, तो सब्जी वाले के पास जाएं तो भैया भैया धनिया फ्री में डालना, ऐसा नहीं चलेगा, धनिया तो फ्री में बनती है, है ना गाइस, इसको भी फ्री में दे दो, ये शर्ट के साथ ये भी शर्ट फ्री दे दो, तो हर चीज़ जो फ्री में मांगे तो वो कंजूस है, है ना। जो गर्ल हर चीज़ को फ्री में मांगती है उसे हम फ्रूगल कहते हैं, कंजूस कहते हैं। मैम कमेंट का रिप्लाई कर दीजिए, क्या कमेंट का रिप्लाई है भाई साहब? <clears throat> ओके चलिए जी आगे बढ़े, आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं guys. Next is guys motive. Simple, मैं आप लोगों को बहुत दिनों से अच्छी खासी vocabulary से मैंने कहा था मैं आपको हर तरह का लेवल कराऊंगी, सिंपल लेवल भी या इजी लेवल है। लास्ट टाइम हमने अच्छा डिफिकल्ट लेवल किया था, ठीक है, तो मॉडरेट लेवल भी आएगा, धीरे धीरे सारे टाइप के आएंगे। ओके, मोटिव का सिनोनिम बताओगे रीजन, ओकेशन, इंटेंशन या फिर प्रिपरेशन। प्रिपरेशन जो आप कर रहे हैं, इंटेंशन जो आपकी, इंटेंशन को हिंदी में क्या कह सकते हैं? इंटेंशन को मतलब आपकी इच्छा, मतलब आप क्या चाहते हैं, आपकी चाहत, है ना। ओकेशन और रीज़न, सिंपल है यार, बहुत सिंपल है, इजीली आंसर दे सकते हो। तो synonym of motive is reason, occasion, intention या फिर preparation. Answer very good. Intention, आपका मोटिव क्या है, आपकी इच्छा क्या है, आपकी क्यों कर रहे हैं। हम बोलते हैं ना इस क्राइम को, इस क्राइम को करने का आपके पीछे मोटिव क्या है, राइट। जैसे कि हम लोग आजकल वेब सीरीज वगैरह या फिर थ्रिलर मूवीज देखते हैं तो उसका मोटिव जानते हैं कि उसका मोटिव क्या है, वो ऐसा कर क्यों रहा है, ठीक है, तो उसके इंटेंशंस क्या हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस, चलो आगे बढ़ते हैं। Pity, synonym of pity, offence, mercy, kindness या फिर जॉय। हाँ, आज फोर पी एम की क्लास होगी, ज़रूर होगी, आपकी स्पेशल क्लास है चार बजे, आप लोग तैयार रहें गाइस। आप सबकी स्पेशल क्लास होती है four P M daily, okay. Four P M आप लोगों की स्पेशल क्लास होगी, फ्री है ये क्लास, हर स्टूडेंट इसको ज्वाइन कर सकता है, ओके।
ठीक है, हर क्लास स्टूडेंट इसको ज्वाइन कर सकता है। आप लोग को मेरी प्रोफाइल की लिंक मिल रही होगी ऊपर, है ना, कमेंट सेक्शन में, उससे ज्वाइन कर लेना, ठीक है। चलो, पिटी का सिनोनिम क्या होगा? ऑफेंस, मर्सी, काइंडनेस या फिर जॉय। ऑफेंस का मतलब होता है आ, <clears throat> कोई क्राइम करना, कोई गुनाह करना, है ना। मर्सी का मतलब दया, काइंडनेस का मतलब उदारता और जॉय का मतलब खुशी। कितना सिंपल वर्ड्स है ना, ठीक है जी। तो पिटी का मतलब होता है गाइस, पिटी का मतलब होता है, बहुत बढ़िया लोगों के आंसर आ भी चुके हैं। तो पिटी का मतलब होता है मर्सी करना, है ना, किसी पे दया दिखाना। पिटी का मतलब होता है किसी पे मर्सी होना और दया दिखाना। किसी को नहीं पता तो मीनिंग हिंदी में लिखे हैं, नोट डाउन कर लिया करो गाइज। अगर आपको मैं सारे वर्ड्स का मीनिंग हिंदी में भी देती हूँ, अगर आपको वर्ड नहीं पता है तो वो आपकी कॉपी में होना चाहिए, मतलब कि वो पहली बार जब भी आप कोई वर्ड पहली बार सुने तो वो आखिरी बार होना चाहिए कि ये वर्ड आप पहली बार सुन रहे हैं। उसके बाद आपके दिमाग में वर्ड होना चाहिए, आपकी कॉपी में वो वर्ड होना चाहिए, ठीक है। Next question guys on your screen, फटाफट। स्क्वा नहीं, quash, synonym of quash, question, pledge, reject या फिर स्लैश। क्या होगा? तरुण, आफी, जतिन, सदाम, Mahesh, Reshmi. Okay guys great. हाँ, सेशन को मारते जाए शेयर, फटाफट शेयर करते रहें भैया जी। <clears throat> ओके, तो गाइस क्वेश्चन मतलब सवाल, प्लेज का मतलब होता है आम, कसम लेना, प्लेज लेना, हम कसम खाते हैं, है ना, इस तरह से। रिजेक्ट का मतलब मना कर देना, स्लैश तो आप जानते ही हैं, ठीक है। क्वैश का मतलब क्या होता है? What is the meaning of quash? Answer guys. Pledge, reject, कोई कह रहा है सी, कोई कह रहा है बी, क्या होगा बताएं, जल्दी जल्दी बताएं, मैं आप लोगों के कमेंट्स देख रही हूँ गाइस। तो देखो, क्वेश्चन, प्लेज, रिजेक्ट और स्लैश। क्वैश का मतलब होता है कुचल देना, क्रश कर देना या फिर रिजेक्ट कर देना, है ना गाइस। क्रश कर देना किसी चीज़ को, रिजेक्ट कर देना, ख़त्म कर देना, है ना। तो किसी चीज़ को रिजेक्ट कर देना, ख़त्म कर देना, उसे हम कहते हैं स्क्वैश कर देना, है ना। आप लोग ने, अगर आप पॉलिटी पढ़ रहे हैं गाइस, आप लोगों ने अगर पॉलिटी पढ़ रहे हैं तो उसमें आप लोगों ने पढ़ा होगा, ठीक है, कि आपके इस लॉ को या इस ऑर्डर को जज क्वैश कर सकता है, क्रश कर सकता है, रिजेक्ट कर सकता है। किसमें पढ़ा है आपने? <clears throat> किसमें पढ़ा है ये वाली बात? बताओ बताओ क्या है वो?
कि हाँ जज किसी ऑर्डर को या फिर आ, हाँ किसी ऑर्डर को क्वैश कर सकता है। बताओ किसकी जीएस इतनी अच्छी चल रही है, पता जो मुझे बता सके, बता सकते हैं? प्रेसिडेंट रिवोक नहीं, उसे कहते क्या है, उसे कहते क्या है? पढ़ नहीं रहे हो बेटा, चलो आगे बढ़ते हैं। चलो क्लास के एंड में बताऊंगी। रिस्ट्रिक्ट का सिनोनिम गाइस, बहुत सिंपल सिनोनिम्स है। रिस्ट्रिक्ट का सिनोनिम, आपके सिनोनिम इस तरह से एग्जाम में आ रहे हैं, है ना, तो जिस तरह से एग्जाम में आ रहे हैं वैसे भी करवा रही हूँ। तो synonym of restrict, curtail, prohibit, retain या फिर रिटेल, ठीक है। कर्टेल का मतलब होता है <clears throat> कट करना, कर्टेल का मतलब होता है कट करना, आ, कम करना, ठीक है जी। फिर आपका प्रोहिबिट का मतलब होता है किसी को रोकना, प्रोहिबिट का मतलब होता है रोकना, प्रोहिबिशन, ठीक है। रिटेन का मतलब किसी चीज़ को रिटेन रखना, बने रहने देना, ठीक है, बने रहने देना। और रिटेल तो आप जानते हैं, रिटेल बिजनेस करते हैं, है ना, रिटेल में बिजनेस करते हैं, एक आपका होलसेल होता है, एक आपका रिटेल होता है छोटे छोटे अमाउंट में। तो रिस्ट्रिक्ट का मतलब क्या होता है, सिंपल वर्ड है यार, रिस्ट्रिक्ट का मतलब होता है किसी को प्रोहिबिट करना, है ना, रिस्ट्रिक्ट का मतलब होता है किसी को प्रोहिबिट करना। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस आपके स्क्रीन पे, एंटिसिपेट। एंटिसिपेट का मतलब क्या होता है, सिनोनिम बताएंगे, एंटागोनाइज, एक्सेप्ट, एक्सपेक्ट, एक्सेप्ट या फिर होप। चलो <clears throat> हाँ जी, सारे लोग बताते जाएंगे फटाफट। What is the synonym of anticipate guys? Anticipate का क्या होगा? एंटागोनाइज, एक्सपेक्ट, एक्सेप्ट या होप। एंटागोनाइज का मतलब होता है विरोधी, है ना, दुश्मन कह सकते हैं, ठीक है। एक्सपेक्ट, एक्सपेक्ट करना मतलब कि किसी से कुछ एक्सपेक्टेशंस रखना है, तो आप जानते हैं किसी से उम्मीद रखना, है ना, उम्मीद रखना। ओके, एक्सेप्ट करना मीन्स मान लेना, अपना लेना। ओके, और होप का मतलब होता है आशा, होप का मतलब होता है आपकी आशा। क्या आंसर होगा जी? तो एंटिसिपेट करना, <clears throat> है ना, एंटिसिपेट का मतलब होता है, देखो इस एंटिसिपेट का मतलब इंसान पहले से ही प्रिडिक्ट कर दे कि क्या होने वाला है, एंटिसिपेट, है ना, ये वेरी गुड। तो एक्सपेक्ट करना, एंटिसिपेट का मतलब होता है जैसे कि हम अपने फ्यूचर को एंटिसिपेट करते हैं कि ऐसा होने वाला है, तो एक्सपेक्टेशंस होती है कि ऐसा होगा, है ना। विरोध नहीं होता, एक्सेप्ट नहीं होता, होप नहीं होता, एक्सपेक्ट करते हैं कि ऐसा होने वाला है, राइट। क्या ऐसा एक्सपेक्ट करते हैं कि इंडिया की सिचुएशन थोड़ी इम्प्रूव होगी और या ठीक है, तो हम ऐसा एक्सपेक्ट करते हैं कि हमारी, हम चलो इंडिया की सोचो, हम अपना ही सोचते हैं कि यार मेरी सिचुएशन जो है ठीक हो जाएगी, है ना, मेरे साथ जो भी प्रॉब्लम्स चल रही हैं वो सारी प्रॉब्लम्स ठीक हो जाएंगी। तो ये आप एक्सपेक्ट करते हैं, आपकी आशा है, ठीक है, तो उसे हम एंटिसिपेट करना कहते हैं, एक्सपेक्ट करना कहते हैं, ठीक है जी। Next question, okay, synonym of, synonym of tremendous, hmm, synonym बताएंगे ट्रिमेंडस का। Awesome, remarkable, considerable, excessive. Awesome is like wow, ठीक है, वाओ वाला फैक्टर कि बहुत बढ़िया। रिमार्केबल मतलब कि कोई चीज़, अ, देखने वाली है, रिमार्केबल है, ठीक है। कंसिडरेबल है, अ, कंसिडरेट, कंसिडर कर सकते हो। तो गाइस रिमार्केबल, कंसिडरेबल दोनों सेम ही होता है ऑलमोस्ट, ठीक है। और एक्सेसिव मतलब होता है बहुत ज़्यादा, मात्रा में, संख्या में बहुत ज़्यादा। Excessive is excessive mark, excessive problems, excessive happiness, excessive money, excessive something, ठीक है। तो किसी भी चीज़ में बहुत ज़्यादा होना उसे एक्सेसिव कहा जाता है। तो करेक्ट आंसर गाइस क्या होगा आप लोगों का? यप, तो ट्रेमेंडस इज ह्यूज, है ना। ट्रेमेंडस का मतलब होता है बहुत ज़्यादा मात्रा में ह्यूज होना, या संख्या में, मात्रा में, साइज में बहुत बड़ा होना, ठीक है। तो कोई चीज़ बहुत ज़्यादा एक्सेसिव होना इज ट्रेमेंडस, ठीक है, एक्सेसिव होना इज ट्रेमेंडस, ठीक है। Next question guys on your screen, फटाफट ये बताएंगे। चलो, meticulous, synonym of meticulous, correct, clean, methodical, painstaking. क्या आंसर होगा? सेशन को शेयर कर दो यार, बता दो फ्रेंड्स को क्लास जो है स्टार्ट वार्ट हो गई, आ जाए, है ना। ओके चलिए जी, तो, अ, मेटिकुलस करेक्ट तो आप जानते हैं, क्लीन आप जानते हैं, मेथोडिकल इस जो, अ, बहुत स्मार्टली काम करे, है ना, मेथोडिकल इज स्मार्टली, हाँ, smartly work done, painstaking is बहुत ज़्यादा मेहनत से, है ना, मेहनत से। देखो meticulous is one who is very, जो कि समझदार होता है, ओके, वाइज होता है, ठीक है, वाइज होता है, क्लेवर होता है, राइट। तो meticulous is one who is very clever, wise, समझदार, मेटिकुलस, ठीक है। मैंने ट्रिक आपको दिया था कि, आ, <clears throat> कैलकुलस से हम बहुत ज़्यादा मेटिकुलस कैलकुलेशन करते हैं, बहुत स्मार्टली कैलकुलेशन करते हैं। तो मेटिकुलस का गाइस सिनोनिम क्या हो जाएगा? मेटिकुलस का सिनोनिम हो जाएगा स्मार्टली, क्लेवरली, ठीक है। पेन्स टेकिंग नहीं होगा गाइस, मेटिकुलस इज आपका मेथोडिकल, ये होगा, पेन्स टेकिंग नहीं आएगा, सी आएगा, सी आएगा, डी नहीं होगा। <clears throat> या तो करेक्ट आंसर इज आपका methodical, it's not painstaking. Meticulous is one who is wise, okay, one is समझदार, बहुत क्लेवर।
तरुण बेटा आप हमारी क्लासेस ज्वाइन कर सकते हो सिनोनिम एंटोनिम के लिए अगर आपको बहुत परेशानी है, ठीक है, वो सिनोनिम ही था ना, हाँ ठीक है। आपको अगर परेशानी हो रही है तो आप क्लासेस ज्वाइन कर सकते हो, नहीं तो प्रीवियस ईयर की आप कोई भी बुक प्रेफर करें और वहाँ से लर्न करें, ठीक है। बाकी ये क्लासेस में आपको वहाँ पे ये सारा कंटेंट, अ, ट्रिक्स मिल जाएंगी लर्न करने के लिए, ताकि आपको जल्दी याद हो जाएगा। नहीं तो आपको याद करें और याद अगर आप बुक से कर रहे हैं तो याद करें और ज़्यादा से ज़्यादा रिविजन करें, है ना। ये दोनों तरीके मैंने आपको बता दिए। अब हम आते हैं इस एंटोनिम पे, ठीक है। चलो अब हम आते हैं एंटोनिम पे। निगार्डली का एंटोनिम बताओगे, हैजिटली, लैविशली, लाइकली या फिर गॉर्जियसली, ठीक है। हैस्टिली का मतलब जल्दबाजी में, लैविशली <clears throat> लैविश देखो जल्दबाजी में, okay. Lavishly is, lavish is like rich, बहुत ज़्यादा, अम, क्या कह सकते हैं, अमीरों वाली जो ज़िंदगी होती है ना, लैविश उसको हम कहते हैं, ठीक है। तो lavishly, um, rich, lavish is rich. Likely होने वाला है, मतलब चांसेस हैं, समथिंग लाइक चांसेस हैं किसी चीज़ के होने के। और gorgeously is like very beautifully, ठीक है। गॉर्जियसली का मतलब होता है ब्यूटीफुली। तो करेक्ट आंसर गाइस क्या होगा? निगार्डली का मतलब होता है कंजूसी से, है ना। निगार्डली का मतलब होता है कंजूसी से। तो आपका एंटोनिम क्या होगा? कई लोग आंसर कह रहे हैं लैविशली, कई लोग कह रहे हैं एक्स्ट्रा वैगन, एक्स्ट्रा वैगन यहाँ पे है ही नहीं, हम्म, ठीक है, या लग्जूरियस, लैविशली। तो गाइस देखो निगार्डली का मतलब होता है कंजूसी, तो एक एंटोनिम क्या हो जाएगा? लैविशली। एंटोनिम हो जाएगा लैविशली, किसी को कोई दिक्कत नहीं है, तो करेक्ट आंसर आपका बी हो जाएगा, ठीक है। गाइस आज आपको आखिरी दिन है अनअकैडमी में आपको ऑफर के लिए, जिसमें आपको अनअकैडमी चार और आठ महीने का सब्सक्रिप्शन फ्री दे रही है, ओके। वन ईयर का सब में आपको चार महीने का सब्सक्रिप्शन, टू ईयर में आपको आठ महीने का सब्सक्रिप्शन फ्री मिल रहा है। तो ये कोड लगा के आपको ये ऑफर मिल जाएगा, तो इस कोड को लगा देना और आज ही, हाँ आज ही ज्वाइन कर लेना, नहीं तो ऑफर खत्म हो जाएगा। आज लास्ट डे है थर्टीन अक्टूबर का की डेट थी, ठीक है। तो ये कोड लगा के आपको, अ, ऑफर मिल जाएगा, आप उसको ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। Next question guys, melodious, antonym of melodious, ठीक है, antonym of melodious, harmonious, harmonious means, um, मधुर, ठीक है। ट्यूनलेस जिसमें ट्यून ना हो, जिसकी ट्यून ही खराब हो, है ना गाइस, ट्यूनलेस, um, बेसुरा, ठीक है जी। ओडियस इज घृणात्मक, odious is something which you hate, है ना। मेलिफ्लुअस का भी ऑलमोस्ट सेम हो जाएगा, something that is very bad. क्या आंसर हो जाएगा, क्या आंसर हो जाएगा, फटाफट बताओ। मेलिफ्लुअस होगा, मेलोडियस होगा, ओडियस होगा, क्या आंसर होना चाहिए, फटाफट बताएंगे।
ओके यस, ठीक है। हारमोनियस, ट्यूनलेस, मेलीफ्लुअस का गाइस, अ, मतलब मेलोडियस ही होता है, ये इसका सिनोनिम ही है, ठीक है, ये इसका सिनोनिम ही है। तो एंटोनिम क्या हो जाएगा? एंटोनिम हो जाएगा ट्यूनलेस, वेरी गुड, ठीक है। तो मेलीफ्लुअस इज आपका मधुर, हारमोनियस इज मधुर, मेलोडियस इज मधुर, ट्यूनलेस इज खराब, होडियस is something that is very bad and घृणात्मक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे ये रहा गाइस, फटाफट चलो बताओगे एडवांस्ड का एंटोनिम क्या होता है? आप लोग पढ़ते हैं ना एसएससी में, इंग्लिश में बोलते हैं, मैथ्स में बोलते हैं कि एडवांस मैथ्स पढ़ना है, एडवांस इंग्लिश पढ़नी है, तो सब चीज़ें में एडवांस टेक्नोलॉजी चाहिए। तो एंटोनिम बताओ, प्रोग्रेस्ड है, आउटपेस्ड है, रिसीडेड है, रन बैक है, क्या होगा? हाँ जी बता दो जाओ फटाफट, सेशन को शेयर भी मारते जाओ, बता दो भाई सब अपने दोस्तों को कि भैया जी क्लास स्टार्ट हो गई, आ जाए सारे। ओके, प्रोग्रेस, प्रोग्रेस करना, जैसे आप लोगों के पहले 20 नंबर आते थे, आज 40 आ रहे हैं, कल 45 आएंगे, 50 भी आएंगे, प्रोग्रेस हो गया। आउटपेस्ड है, आउटपेस्ड हो चुका है, बाहर निकल गया। रिसीडेड मीन्स पीछे हो जाना, और रिसीडेड का मतलब होता है कम हो जाना है, पीछे हो जाना, और रन बैक का मतलब पीछे आ जाना, तो उस सेंस में, ठीक है। यस यस यस, तो एडवांस तो आप आगे बढ़ते हैं, है ना, एडवांस मीन्स आगे बढ़ना, आगे वर्जन, राइट। तो एंटोनिम क्या होगा? सिंपल वर्ड्स हैं यार, बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो एंटोनिम हो जाएगा रिसीडेड, पीछे आ जाना, मैंने बोला ना, ठीक है। एडवांस इज आगे जाना, आगे जाना, रिसीडेड इज पीछे आना, ठीक है। रिसीड इज कम हो जाना, एडवांस का मतलब बढ़ जाना भी होता है और रिसीड का मतलब कम हो जाना भी होता है, ठीक है। ओके, आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन पे। एनलाइटेंड, एनलाइटेंड का एंटोनिम बताएंगे। What is the antonym of enlightened? Slander, bemoan, ignorant या फिर before. What is the antonym of enlighten? ठीक है, स्लैंडर, बिमोन, इग्नोरेंट या फिर बिफोर। ओके, चलो फटाफट बता दो जो गाइस। स्लैंडर का मतलब होता है जब किसी को नीचा दिखाते हैं, है ना, बुरा भला कहना, नीचा दिखाना। ओके, बिमोन, बिवेल, डेप्लोर मतलब विलाप करना, रोना धोना, ठीक है जी। इग्नोरेंट का मतलब आप जानते ही हैं, बिफोर आप पहले जानते हैं, ठीक है। इनलाइटेंड गाइस क्या होता है? स्लैंडर, बिमोन, इग्नोरेंट या फिर, अच्छा आपने ये वर्ड सुना होगा महावीर जी के लिए, बुद्ध जी के लिए, ही गॉट इनलाइटमेंट, है ना, he got enlightenment, he, he got enlightened. Enlightened का मतलब क्या होता है गाइस? इनलाइटेड का मतलब होता है ज्ञान की प्राप्ति होना, ज्ञानी होना, एनलाइटेड इज ज्ञानी होना, है ना। ही वॉज एनलाइटेड, तो वो ज्ञानी हो गए थे, यहाँ पे लिख देते सॉरी, अरे यार, ठीक है, तो वो ज्ञानी हुए थे, आ, उनको ज्ञान की प्राप्ति हो गई थी, तो ही वॉज एनलाइटेड, ठीक है। एंटोनिम क्या हो जाएगा? इग्नोरेंट थे, ठीक है। एंटोनिम हो जाएगा, बहुत लोग हम लोग होते हैं इग्नोरेंट होते हैं तो हमें ज्ञान नहीं मिलता, और अगर, अम, ध्यान देते हैं तो हमें ज्ञान मिल जाता है, ठीक है। ऐसे कुछ है, सही कह रही हूँ? हाँ जी, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? या एनलाइटेड होना इज ज्ञानी होना, ज्ञान मिल जाना, इग्नोरेंट होना इज छड्डो यार, चलो मूवी देखते हैं, चिल करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस, <clears throat> exceptional, ठीक है, एंटोनिम बताओगे एक्सेप्शनल का। What is the antonym of exceptional? Great, occasional, absorbing या फिर कॉमन या फिर absorbing. What is the antonym of exceptional? Guys तुम लोग सेशन को ना बहुत कम शेयर करते हो, ये मैंने देखा है, ठीक है। इतने अच्छे अच्छे सेशंस आप लोगों के लिए आ रहे होते हैं, मगर तुम लोग शेयर बहुत कम करते हो। शेयर वेयर कर दिया करो यार, अच्छे अच्छे क्लासेस आप लोगों के लिए स्टूडेंट एजुकेटर्स लेकर आते रहते हैं, है ना, <clears throat> राइट। तो आप लोग थोड़ा सा शेयर कर दिया करो, अच्छा लगता है गाइस, और इन्फॉर्म कर दिया करो फ्रेंड्स को। वैसे चार बजे आपकी स्पेशल क्लास भी है जहाँ पे मैं आपको मॉक करवाने वाली हूँ, उसको भी ज्वाइन कर लीजिएगा, ओके। और कोड अप्लाई कर लीजिएगा परी टेन, उस कोड को अप्लाई करके आज अनअकैडमी ज्वाइन करेंगे। आज आपके फ्री मंथ्स का लास्ट डे है, ओके, फ्री मंथ्स का आज आपका लास्ट डे है थर्टीन अक्टूबर को। एक्सेप्शनल, ग्रेट इज लाइक महान, है ना, ग्रेट इज महान, ओके। ओकेजनल मीन्स कभी कभी, ठीक है। इस कॉमन आप जानते हैं, एब्जॉर्बिंग जो अपने आप को जो एब्जॉर्ब करे, सोखने वाला, है ना, या आप अपना पूरा ध्यान के यहाँ खींच लेने वाले को भी एब्जॉर्बिंग कहते हैं। तो गाइस एक्सेप्शनल का एंटोनिम क्या होगा? कॉमन is समान, समान, अ, मतलब सामान्य ही कहते हैं ना, मतलब लाइक कॉमन है बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो एक्सेप्शनल सबसे हटके, ठीक है, एक्सेप्शनल होता है हटके, तो एंटोनिम क्या हो जाएगा? वेरी गुड, कॉमन, एंटोनिम हो जाएगा कॉमन। एक्सेप्शनल इज हटके, तो एंटोनिम हो जाएगा आपका कॉमन, राइट, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। परमानेंट, गाइस परमानेंट का एंटोनिम बताएँगे। What is the antonym of permanent?
चलो कितना इजी क्वेश्चन लेकर आई हूँ मैं, लॉन्ग शॉर्ट ड्यूरेबल या फिर टेम्पररी, ठीक है। लॉन्ग शॉर्ट ड्यूरेबल, ड्यूरेबल जो चीज़ बोलते हैं ना, ये चल जाए, चलने वाला है ना, कि चाइना का प्रोडक्ट जो है वो कभी ड्यूरेबल होता है कभी नॉन ड्यूरेबल होता है, मगर 90% ड्यूरेबल नहीं होता। चल गया तो चला तो चाँद तक, नहीं तो रात तक, इस तरह से कुछ है चाइना का हाल, है ना। चल गया तो चल गया, नहीं चला तो बस दो दिन में काम तमाम, है ना। चाइनीज़ प्रोडक्ट, तो चाइनीज़ प्रोडक्ट ले तो लेते हैं, बाद में पछताते बहुत हैं कि यार क्यों चाइना का, मतलब चाइना का माल लेके यार लेना नहीं चाहिए था, बाद में बहुत पछताते हैं, पहले ले लेते हैं क्योंकि वो थोड़े अट्रैक्टिव दिखते हैं और चीप होते हैं, है ना। हम लोग चाइनीज़ प्रोडक्ट ले तो लेते हैं क्योंकि वो चीप होते हैं, मगर बाद में दुखी होते हैं। तो परमानेंट का एंटोनिम तो आप जानते हैं, सिंपल सा है, टेम्प्रेरी, है ना, टेम्प्रेरी। आज मैं लेकर आई हूँ बेटा, आज बहुत ईजी आए हैं, राइट, अग्रीड, मगर कोई बात नहीं, ऐसे भी क्वेश्चन आ रहे हैं एग्जाम में, परेशान ना होए, इस ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आ रहे हैं। आ, चला तो चाँद तक नहीं तो शाम तक, ओके। उनकी तो सैटेलाइट भी गिरती हैं बहुत बार, कंट्रोल खो जाते हैं चाइना वाले। <laughs> ओके, इजी टू मॉडरेट क्वेश्चन दीजिए सद्दाम बेटा, इसकी पहले वाली क्लास देखना आप, ठीक है। इससे पहले आप मेरी प्लेलिस्ट ओपन करना और इसके लास्ट जो क्लास करवाई वो देखना, तो आप लोगों को तीनों लेवल में मेंटेन कर रही हूँ, है ना। वो वाला लेवल देखोगे तो वो लोग हाय मैम मर जाएँगे, तो अच्छे आप लोग टीचर पे भरोसा रखें, टीचर्स आप लोगों के लिए हमेशा सोच समझ के पेपर्स लेकर आते हैं ना। तो सिंपल भी आते हैं, इजी भी आते हैं, मतलब मॉडरेट भी आते हैं और ख़तरनाक भी आते हैं। तो मैं तीनों तरह के लेवल दे रही हूँ, ठीक है। कभी जिस दिन तुम्हारा दिन अच्छा होगा, ईजी आ जाता है तो तुम बड़े खुश रहते हो, एक्साइटेड कि अरे यार सब वो क्या वो क्या मेरी यू नो चुटकियों में कर लेता हूँ मैं, चुटकियों में। और जिस दिन टफ आ गया उस दिन लगे यार कैब ने बहुत दुखी किया हुआ है ना। चलो मॉडरेट गाइस, मॉडरेट अभी कह रहे थे ना एबनॉर्मल, वीक, एक्सट्रीम या फिर सेपरेट, जल्दी बता दो। एबनॉर्मल मतलब कि पता नहीं जब क्वेश्चन बहुत आड़े टेढ़े आ जाए, वीक तो फिर अब बोलते हो कम मेरी इंग्लिश जो है वो वीक है, वो कैब मेरी वीक है। एक्सट्रीम मतलब बहुत ज़्यादा हाई, और सेपरेट का मतलब होता है अलग होना। तो मॉडरेट का एंटोनिम क्या हो जाएगा? हम्म, मॉडरेट का एंटोनिम क्या होगा? वीक होगा, एक्सट्रीम होगा? मॉडरेट का बोलते हैं ना, मॉडरेट लेवल है तो एंटोनिम कौन सा लेवल हो जाएगा इस एंटोनिम क्या होगा? यस, एंटोनिम हो जाएगा भैया बहुत एक्सट्रीम लेवल का क्वेश्चन आया था, पेपर ने रुला दिया। कई बार ऐसा होता है ना, पेपर अगर आपने पेपर दिया होगा तो आप लोगों को रियलाइज हो, कई बार ऐसा पेपर आता है जिसको देख के भाई मन करता है सर फोड़ लें, फिर रो लें कि, मगर रो भी नहीं सकते, रोने का टाइम नहीं है, है ना। कई बार आप लोगों ने अगर ऐसा पेपर अगर आप पढ़ के नहीं गए तो ऐसा होता है कि यार मन कर रहा है यार रो ले, थोड़ा सा टाइम दे दो, दस मिनट हम थोड़ा आँसू बहा के आ जाते हैं। तो कई बार ऐसे पेपर लगता है कि यार ये क्या पेपर है, मेरा क्या होगा।
पढ़ लेता, उस टाइम आपको ना उस वो जो एक घंटे में इतना ज़्यादा कुछ इंसान सोच चुका होता है कि काश पढ़ लेता, ये नहीं करना था, वैसे कर लेता, मतलब एग्ज़ाम देते देते बहुत कुछ हृदय परिवर्तन हो चुका होता है, है ना गाइस। तो बस वही वाली बात है। Okay, next is guys diffidence. Antonym of diffidence, boldness, outspokenness, fluency या फिर ऑब्स्टिनेंसी। ठीक है, बोल्ड होना जानते हैं, बोल्डली आंसर देना, बिना डरे, है ना, बिना डरे, निडर होना, है ना जी। आउटस्पोकननेस का मतलब होता है बोलते ना फ्रैंक होना, मतलब कई लोग होते हैं फ्रैंक होते हैं, बोलते हैं, देखो हिंदी इंग्लिश में वर्ड अच्छा लगता है, है ना, कि यार ये बहुत फ्रैंक है। हिंदी में बोलते हैं क्या है, मुंहफट है, मुंहफट, है ना, जो होता है मुंह पे बोल देता है। तो ये वर्ड थोड़ा मुझे अजीब लगता है। मैं मुझे तो रोने की जगह सोना का मन करता है। बेटा जिस दिन जॉब को सीरियसली लोगे सारी नींद उड़ जाएगी निशांत बेटा। चलो तो गाइस आउटस्पोकन मीन्स जो मन में है बस बोल देना, that is outspokenness. Fluency means मतलब मुझे फ्लुएंट इंग्लिश बोलनी है, बिना रुके बिना अटके, है ना, तो बिना रुके बिना अटके इस फ्लुएंसी। और ऑब्स्टिनेंसी का मतलब होता है जिद्दी, है ना, जिद्दी होना, जिद्दीपन कह दो क्योंकि नेंसी है, जिद्दीपन होना मीन्स ऑब्स्टिनेट होना, अड़े अपनी बातों में अटे रहना, है ना। डिफिडेंस का मतलब होता है कमज़ोर होना, है ना, शाय होना, डरपोक होना, ओके, डरपोक होना। तो एंटोनिम क्या होगा, एंटोनिम क्या होगा, डिफिडेंस का एंटोनिम क्या हो जाएगा, सिंपल सा वर्ड है यार, बोल्डनेस हो जाएगा, है ना। डिफिडेंस का मतलब होता है शाय होना, शर्मीला होना, घबराना। कई बार आपको किसी के सामने आप कुछ बोल नहीं पाते हैं, मतलब जुबान लड़खड़ा जाती है, तो उसे हम कहते हैं गाइस डिफिडेंस, शाय होना, ठीक है। चलो एंटोनिम हो जाएगा बोल्ड होना, कि अपन डरते नहीं किसी से। Okay next guys, next question आपकी स्क्रीन पे ये रहा, सुपरफिशियल। ओके <clears throat> सुपरफिशियल का एंटोनिम बताएंगे। What is the antonym of superficial? Careful, of surface, rough या फिर casual. <clears throat> Thorough, I am so sorry, careful, off surface, thorough या फिर कैजुअल, ठीक है। केयरफुल आप जानते हैं, बहुत ध्यानपूर्वक, ध्यानपूर्वक। ओके, आज का दिन तुम्हारा अच्छा, मैं बहुत सिंपल पेपर लगे। ऑफ सरफेस मीन्स ऊपरी, सरफेस में होना, ये तालाब है, ठीक है, तो ऊपरी ऊपरी होना इज ऑफ सरफेस, ठीक है। थरो इज मतलब पूरा बीच में होना, थरो मीन्स पूरा डीप, ठीक है, थरो इज डीप, ठीक है। और कैजुअल इज कैजुअल ड्रेस पहन के जाना ना, मैं तो कैजुअली बात कर रहा था, कैजुअली, जैसे कि हम अपने फ्रेंड से कैजुअली बात करते हैं, और बता यार, तू बता यार क्या चल रहा है, तू बता। मगर यही चीज़ हम अपने, अ, सर से या ऑफिसर से ऐसे बात नहीं कर सकते, तो हमें फॉर्मली बात करनी होती है। तो कैजुअल का जस्ट ऑपोजिट फॉर्मल हो जाता है ना, तो जहाँ पे सोचना ना पड़े। आज तो बहुत सिंपल लेवल है, आज तो बहुत सिंपल लेवल है, मगर पता है चक्कर क्या है, आप लोग सिंपल लेवल में भी क्वेश्चन गलत करके आते हो, क्योंकि अभी सी एच एस एल के पेपर में ना पे-, लास्ट टाइम पे अभी काफ़ी सिंपल क्वेश्चन आया, मगर मैंने देखा स्टूडेंट्स उसको भी गलत करके आए। तो फिर अब क्या करे बन, मतलब क्या करे टीचर, मर जाए टीचर, टीचर की कोई फीलिंग नहीं है, बताओ। अब आपको डिफिकल्ट लेवल कराए तो तुम दुखी होते हो, सिंपल लेवल कराए तो तुम कराने नहीं करते हो, फिर भी एग्जाम में गलत करके आ जाते हो, तो टीचर क्या करे बताओ। हम्म, चलो सुपरफिशियल का मतलब अब मुझे बता दो, अभी भी देखो तुम लोग कह रहे हो, मगर अभी भी उसमें से तुम्हारे में से कम से कम अगर 10 स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं तो उसमें से कम से कम 5 स्टूडेंट, 6 स्टूडेंट अभी भी गलत आंसर दे रहे हैं। तब क्या करूं बताओ, क्या करूं? <laughs> ठीक है, अभी भी गलत आंसर चल रहे हैं और तुम बोलते हो मैम पेपर इजी है। ठीक है, सुपरफिशियल का <clears throat> सुपरफिशियल का, अ, एंटोनिम केयरफुल नहीं होगा, सुपरफिशियल का एंटोनिम सी होगा, थॉरो होगा, थॉरो। हाँ गलत आंसर है। ठीक है, अब बताओ आंसर भी गलत मार्क किया हुआ है, क्या करे बच्चा, टीचर तो पागल हो जाएगा। सुपरफिशियल का समथिंग दैट इज, अ, ऊपरी ऊपरी है ना, अ, जैसे हम बोलते हैं सुपरफिशियल नॉलेज होना, मतलब ऊपर ऊपर की नॉलेज। कई लोग होता है ना थोड़ी सी नॉलेज में हीरो बन जाता है कि सब आता है, अरे ये मैं तुझे बता दूं। अगर आपने कई लोग होते हैं ना आज कुछ टॉपिक सीख के आए हैं तो पूरे उसी को बताते रहेंगे कि मुझे कितनी नॉलेज है, और उसमें मतलब ऊपरी ऊपरी नॉलेज है। एंटोनिम हो जाता है डीप नॉलेज, थॉरो होना, डीप होना। ठीक है, तो सुपरफिशियल इज ऊपरी और थॉरो इज डीप, ये आंसर आपका केयरफुल नहीं होगा, इट्स रॉन्ग, गलत है बेटा। मैंने कहा ना तुम लोग में से आधे लोग गलत आंसर दे रहे हैं। यस बेटा, यस, दिल्ली से क्लास चल रही है हमारी, हाँ जी, तो आधे लोग गलत आंसर इसमें भी देते हैं, क्या करें बताओ। Next question, reckless, okay antonym बताएंगे रेकलेस का, <clears throat> एंटोनिम बताएंगे। <laughs> Antonym of reckless, careful, frank, diffident या फिर स्मार्ट। एंटोनिम ऑफ रेकलेस, ठीक है, केयरफुल है, फ्रैंक है, डिफिडेंट है या स्मार्ट है। स्मार्ट तुम अपने आप को बहुत मानते हो, मुझे इसको मीनिंग बताने की ज़रूरत है, है ना, तो मानते हैं कि बहुत स्मार्ट है हम, हमसे स्मार्ट कोई है नहीं, बस क्या है कि हमें मौका नहीं मिल रहा है और कोई हमें पहचान नहीं रहा है, स्मार्ट तो हम बहुत हैं, है ना। डिफिडेंट अब अभी हम पढ़ के आए हैं, शाय होना, डरपोक होना। फ्रैंक अभी हम पढ़ के आए हैं, फ्रैंक का मतलब मुंह फट होना, ठीक है।
राइट। और केयरफुल का मतलब ध्यानपूर्वक। रेकलेस का मतलब होता है लापरवाह, लापरवाह। जो हमारे घर वाले, आपके घर वाले आपको ये दिन में दस बार तो बोलते होंगे मिनिमम कि कितना लापरवाह बच्चे हैं, है ना, कोई जिम्मेदारी नहीं है, कितने रेकलेस हैं, कोई काम इनको दे दो, इनसे कोई काम ध्यान से होता नहीं है। रेकलेस होना इस लापरवाह होना। एंटोनिम क्या हो जाएगा? अब आपका एंटोनिम केयरफुल होगा, अब आपका एंटोनिम केयरफुल होगा, ठीक है। रेकलेस का एंटोनिम केयरफुल होता है। मैं देखूँ जरा आंसर क्या क्या आए हैं। चलो धन्य भगवान आपके। हाँ, रेकलेस ड्राइविंग इज बिना मतलब बिना सोचे समझे ड्राइविंग करते रहना, है ना, सलमान भाई बन जाना, तो सलमान भाई बन जाओगे तो वो रेकलेस ड्राइविंग होती है। और एंटोनिम हो जाएगा केयरफुल ड्राइविंग, है ना। चलो आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस। तो दस सिनोनिम दस एंटोनिम करवा दिए। अब हम आते हैं वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन पे, ठीक है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन पे। वन हु हेट्स विमेन, है ना गाइस, जो विमेन से नफरत करता है। एक मूवी आई थी, हलचल थी, चुप चुप के थी, I don't remember the exact name, मगर एक मूवी थी, है ना, जिसमें वो पूरा खानदान जो होता है आ, उनका, वो सब औरतों से नफरत करता है, इस घर में कोई लड़की नहीं आनी चाहिए, है ना। कौन सी मूवी थी वो, आ, मुझे इतना याद है, अमरीश पुरी की लास्ट मूवी थी। ओके, फिलहाल देखो, फिल जो वर्ड है ना, फिल वर्ड है आपका, रूट वर्ड है किसका, लव का। मिस जो वर्ड है आपका, रूट वर्ड है हेट का, ठीक है। ओके गाइस, <clears throat> अब फिलांथ्रोपिस्ट, एंथ्रोपिस्ट ह्यूमन, है ना, एंथ्रोप जो वर्ड होता है ह्यूमंस के लिए यूज किया जाता है, और फिल इज लव, तो जो इंसान से प्यार करता है, ठीक है, जो इंसानियत से प्यार करते हैं उन्हें फिलांथ्रोपिस्ट कहते हैं। एसेटिक वो होता है जो संत संन्यासी होते हैं ना, जो बस सबसे दुखी हो चुके हैं, जो सबसे अलग थलग रहते हैं मज़े से अपनी ज़िंदगी में अकेले। एसेटिक इज जो अकेले रहना प्रेफर करते हैं, लोगों से दूर रहते हैं। मीज़ो, मैंने कहा मीस, मिस या फिर मीज़ो लगा दो, चलो मिस या मीज़ो जो होता है गाइस, नफरत, hate. Gamist, gamete, gamist is marriage, ठीक है, जो शादी से नफरत करते हैं दे आर मीज़ोगैमिस्ट, ठीक है, और जो लड़की से नफरत करते हैं वो मिसोजिनिस्ट, ठीक है, मिसोजिनिस्ट। उस पर परेश रावल तो कर लेता है चुप के शादी। अच्छा, पूरी स्टोरी डिस्कशन होने वाली है मुझे लग रहा है। नहीं नहीं नहीं, यस यस यस, हाँ हाँ कर लेता है, सभी करते हैं बाद में। तो one who hates women is known as misogynist, जो विमेन से नफरत करते हैं, ठीक है, उसे मिसोजिनिस्ट कहा जाता है, ठीक है।
<clears throat> ठीक है, उसे मिसोजिनिस्ट कहा जाता है। नहीं नहीं, एक विलन नहीं, वो वाली मूवी बड़ी इंटरेस्टिंग है बेटा, उसको ज़रूर देखना कभी देखे तो। कॉमेडी, काफ़ी कॉमेडी मूवी। आगे बढ़ते हैं, चलो। A system of naming things, a system of naming things क्या कहते हैं उसे? हम्म, हॉर्टिकल्चर, मिनिएचर, जेनोसाइड या फिर नॉमेनक्लेचर। ठीक है, हॉर्टिकल्चर, मिनिएचर, जेनोसाइड या फिर नॉमेनक्लेचर, क्या, क्या कहते हैं भाई साहब? हम्म, तो गाइस हॉर्टिकल्चर तो हॉर्टीज फॉर प्लांट्स है ना, हॉर्टिकल्चर प्लांट्स के, अ, प्लांट्स के उगाने वगैरह को हॉर्टिकल्चर कहते हैं। मिनिएचर में मिनी वर्ड आ गया है ना, मिनी कूपर सबको चाहिए है ना यार, भगवान इतनी सी ख्वाहिश है बस कि वो वाला गाना कि इतनी सी ख्वाहिश है, बस इतनी सी ख्वाहिश में सब मांग लेना है ना गाइस, बस इतनी सी ख्वाहिश है कि एक आधी मिनी कूपर हो जाए मेरे पास। तो मिनिएचर्स, मिनी इज स्मॉल है ना, miniature is something that is small. Genocide, side is killing, side जो वर्ड है वो रूट वर्ड है, साइड जो है रूट वर्ड है किसका, किलिंग का है ना, किलिंग का, किसी को अपने रास्ते से साइड कर देना इस जेनोसाइड। तो पूरे रेस की किलिंग कर देना, पूरे जनों की किलिंग कर देना इस जेनोसाइड। नॉमेनक्लेचर में नाम आ रहे हैं ना, क्या ही टेंशन लेते हैं है ना, नाम नेम आ रहा है इसमें तो नोम आ रहा है, नेम आ रहा है तो नॉमेनक्लेचर, ठीक है, नॉमेनक्लेचर हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड मूव करते हैं गाइस फटाफट, ओके चलो। <clears throat> ओके आगे बढ़ते हैं। A raised passageway in a building, क्या कहते हैं उसे? गाइस हलचल है वो मूवी, राइट, वो मूवी हलचल है। A raised passageway in a building, walkway, walkout, walkabout या वॉक ओवर। गाइस सारे वॉक हैं, अब बताओ कौन सा? A raised passageway in a building, उसे हम क्या कहते हैं? वॉकवे कहते हैं, वॉकआउट कहते हैं, वॉक अबाउट कहते हैं, वॉक ओवर कहते हैं। हम्म, सिंपल सी बात है, सिंपल सी बात है, सिंपल सा क्वेश्चन भी है, है कि नहीं guys? A raised passageway in a building को हम कहेंगे वॉकवे, क्योंकि रास्ते की बात करें। वॉकआउट मतलब बाहर निकल जाना कि छोड़ देना, वॉकआउट कर देना। वॉक अबाउट मतलब कि उसके बारे में वॉक अबाउट का सेंस डिस्कशन करना, वॉक ओवर, वॉकआउट, ठीक है। तो वॉकआउट वर्ड ध्यान रखना, वॉकआउट का मतलब होता है वॉकआउट कर जाना, मतलब छोड़ देना, निकल जाना, है ना।
ठीक है जी, ओके, नो प्रॉब्लम, बढ़िया। चार बजे बेटा इस जैसे ही क्लास खत्म होगी ना, स्पेशल क्लास चालू हो जाएगी, उसमें हम करेंगे मॉक, अच्छा वाला है ना, उसमें हम करेंगे मॉक और देखेंगे कि हम एक्चुअली कितना स्कोर कर रहे हैं और कहाँ कहाँ गलतियाँ करते हैं। Next question guys, a cure of all diseases, सारे दुख दर्द की दवा। गाइस सारे दुख दर्द की दवा क्या है? लेक्सेटिव है, पनाशिया, एंटीडोट, परगेटिव। हर व्यक्ति के लिए अलग अलग होती है ना, हर व्यक्ति के लिए अलग अलग होती है। मुझे लगता है सभी दुखों और दर्दों की दवा क्या है भाई, तुम्हारे लिए क्या है सब दुख दर्द की दवा? हमारा तो जब मूड ख़राब होता है, हमारा जब परेशान होते हैं, इरिटेटेड होते हैं, तो हमारे लिए तो भाई अच्छा खाना है, पनाशिया ना guys. For me it's good food. तुम लोगों के लिए क्या है? अच्छी सी मूवी और एक अच्छा सा खाना, बस कोई टेंशन नहीं ज़िंदगी में फिर। ओके गाइस, परगेटिव, <clears throat> Kapalbhati, Kapalbhati can be considered, yes, Patanjali, yes. तो गाइस इसे हम पनाशिया कहते हैं, है ना, पनाशिया कहते हैं, ठीक है। Laxative is related to bowel movement, जब आपका पेट ठीक चल ना रहा हो तो जो दवाई खाते हैं उसे हम लैक्सेटिव कहते हैं, है ना। एंटीडोट, एंटीडोट किसे कहते हैं गाइस? एंटीडोट किसे कहते हैं? एंटीडोट उसे कहते हैं जिसका मतलब क्या बोलते हैं, <clears throat> एंटीडोट आपका होता है ना कि कोई कोई आपको पॉइजन वॉइजन मिल का मतलब किसी ने काट दिया तो उसका एंटीडोट क्या है, है ना, उसका एंटीडोट, उसका उसको कट करने वाला, जहर को बोलते हैं ना, लोहे को लोहे काटता है तो वही काटने वाला इज एंटीडोट, है ना, एंटीडोट आप जानते हैं। परगेटिव, लेक्सेटिव और परगेटिव दोनों का मतलब सेम होता है, ठीक है। जब आपके पेट ठीक ना चल रहा हो, ठीक है, तो कायम चूर्ण जो है आपका एक तरह से लेक्सेटिव ही है, ठीक है। चलो जी आगे बढ़ जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करें। तो पनाशिया गाइस, सभी दुखों दर्दों की दवा, ओके ठीक है। ये वर्ड बहुत पूछते हैं SSC. One who can not speak, जो बोल नहीं सकता उसे हम डेफ कहते हैं, डम कहते हैं, विजनलेस कहते हैं, लेम कहते हैं। जो बोल नहीं सकता, डेफ, डम, विजनलेस या फिर लेम। ओहो <laughs> चलो जी, कोई डम कह रहा है और कोई क्या कह रहा है, कोई डेफ कह रहा है, ठीक है, बहुत बढ़िया। यही तो बात है, तुम लोग प्रूव कर देते हो कि मैम आप कितना भी इजी लेवल लेकर आओ, हम थोड़ी आपको हंड्रेड परसेंट मार्क्स करके दिखाएंगे, ऐसे थोड़ी होगा। मज़ा कैसे आएगा जब सब लोग इससे सही आंसर देंगे तो, है ना। तो विजनलेस तो मतलब हो गया जिसकी विजन ना हो, लेम इज लंगड़ा होना, है ना, आ, मतलब चल ना पाना वगैरह। डेफ और डम है बेटा, डेफ उसको कहते हैं जो सुन नहीं सकता है, है ना। मम्मी कहती है ना जब इसको कोई काम की बात बोलो, ये हम सबके घरों में होता है, या मुझे लगता है हमारी फैमिलीज में ऐसा होता है कि जब इसको कोई काम की बात बोलो ये बहरा हो जाता है, तब उसको कुछ सुनाई नहीं देता, है ना गाइस। ऐसा होता है कि नहीं होता कि जब मम्मी कोई काम की बात बोलती है तो हमको सुनाई नहीं देता कि हाँ मेरे को तो सुनाई नहीं दिया, तो हम डेफ हो जाते हैं, डेफ, ठीक है। जब आपको कुछ सुनाई नहीं दे रहा होता तब इंसान डेफ हो जाता है, और जब वो कुछ बोल नहीं सकता ना तो वो डम हो जाता है। जब वो कुछ बोल होता है ना कितना डम व्यक्ति है, ठीक है। डम उसी को कहते हैं जो कुछ बोल ही नहीं पा रहा अपने बारे में। अब एक बात बता दो, आपको कोई बोल रहा है कि यार तो कितना डम है और आप बोल ही नहीं पा रहे तो डम ही हुए, कुछ बोल ही नहीं पा रहे हो अपने बारे में, है ना, ऐसे याद रख लो। <clears throat> हम्म, ठीक है। तो डेफ और डम या आप याद रखना, आ, बनने का नहीं है, ठीक है। इडियम्स एंड फ्रेजेस गाइस, चलो इडियम्स एंड फ्रेजेस देखते हैं। टू कास्ट एस्पर्शंस, है ना, टू कास्ट एस्पर्शंस का मतलब क्या होता है, चलो जल्दी से बताओ। To act as a pillar of support, ठीक है, टू रेज एस्पिरेशंस, ठीक है, टू मेक अनप्लीजेंट रिमार्क्स, या फिर to dissolve all the differences, सारे दुख लड़ाई झगड़ा खत्म करके एक हो जाना। क्या होता है टू कास्ट एस्पर्शंस? <clears throat> क्या होगा? टू कास्ट एस्पर्शंस का मतलब क्या होता है गाइस? टू कास्ट एस्पर्शंस का मतलब होता है, है ना गाइस, तो जब आप डेफ हो जाते हैं ना, डेफ, है ना, तो उसके बाद यही आते हैं, मम्मी जो कहती है, फिर आपके बारे में जो चरित्र चित्रण किया जाता है, ठीक है, तो आपका जो चरित्र चित्रण किया जाता है that is to cast aspersions, है ना गाइस। जब आप बहुत ज़्यादा डेफ हो जाएं और मम्मी की बात आपको ना सुनाई दे तो उसके बाद आपके लिए आप कास्ट एस्पर्शंस होते हैं, फिर आपका स्पेसिफिक अलग अलग शब्दों से चरित्र चित्रण किया जाता है, तो वो है अनप्लीजेंट रिमार्क, ऐसा है वैसा है फलाना है ढमकाना, आना तेरे तेरे पापा को बताती हूँ, that is cast aspersions guys. चलो on the cards, impossible, shocking, evident या फिर एंटिसिपेटेड, क्या होगा? ऑन द कार्ड्स का मतलब क्या होगा? ओके, क्या होगा guys? On the cards, impossible है, शॉकिंग है, एविडेंट है, एंटिसिपेटेड। एंटिसिपेशन, एंटिसिपेटेड मतलब कि चांसेस है, हो सकता है, हमने अभी पी-, पीछे पढ़ के ना, मतलब होने के चांस, एंटिसिपेट करना मीन्स उम्मीद होना, एक्सपेक्ट करना। एविडेंट का मतलब होता है स्पष्ट होना ना, एविडेंट is स्पष्ट होना, शॉकिंग आप जानते हैं, एसएससी का रिजल्ट जब आता है और जब आप कट ऑफ देखते हैं तो वो बहुत अच्छे से आप जानते हैं, ठीक है। और इम्पॉसिबल, फिर उसके बाद ये निकलता है कि ये इम्पॉसिबल है, ये हो ही नहीं सकता, इतना कट ऑफ हो ही नहीं सकता, साइट ही गलत है, मैं ज़रा दूसरी जगह देख के आता हूँ, है ना गाइस। तो ऑन द कार्ड्स, कार्ड्स का मतलब होता है कि समथिंग एंटिसिपेटेड है, है ना। जैसे आप टैरो कार्ड रीडर के पास जाते हैं तो वो कार्ड मिलता है कि अब बस आपकी ज़िंदगी में सुख ही सुख आने वाला है, आपकी ज़िंदगी में जॉब लगेगी, आपकी शादी होगी, आपके कार्ड्स में ऐसा दिखा रहा है, तो एंटिसिपेटेड है, है ना गाइस। तो जब आप टैरो कार्ड रीडर के पास जाते हैं तो इट्स ही और she says it is on the cards, that means it is anticipated, it's about to happen. चलिए जी next, to turn, okay, to turn over a new leaf, है ना, to turn over a new leaf, क्या आंसर होगा? To change for the better, to start writing a new book, to work on a novel idea, या फिर टू क्लियर द गार्डन। क्या आंसर होगा? To turn over a new leaf, to turn over a new leaf, to change for better, to start writing a new book, to work for a novel idea, या टू क्लियर द गार्डन। क्या आंसर होना चाहिए, है ना। तो आप नई न्यू लीफ में बदल गए हो, न्यू लीफ में पूरी तरह से बदल गए हो, दैट मीन्स यस, तो बेहतर हो गए हो। To change for the better, better के लिए बदल गए हो, अब मैं पहले जैसा नहीं रहा, है ना गाइस। कहते हैं ना अब मैं पहले जैसा नहीं रहा, मैं बहुत समझदार हो गया हूँ, हाँ रियली, अब मैं बहुत समझदार हो गया, अब मैं पढ़ाई भी करता हूँ। तो जब आप कहते हैं ना अब मैं पहले जैसा नहीं रहा, तो that is to turn over a new leaf. Next question, idioms off and on, off and on का मतलब क्या होता है गाइस, जल्दी बताओ। रिपीटेडली, ऑलवेज, ओकेजनली या फिर never. What is the meaning of off and on? What is the meaning of off and on? Okay, repeatedly, always, occasionally या फिर नेवर। कभी नहीं, कभी नहीं, कभी नहीं, कभी कभी, हमेशा, रिपीटेडली, लगातार। क्या होगा? Off and on, off and on, है ना। तो <clears throat> ऑफ एंड ऑन, कभी ऑफ कभी ऑन, ठीक है। तो ओकेजनली, कभी कभी, है ना, कभी कभी, कभी ऑफ कभी ऑन। हमारा मूड कैसा होता है? कभी हमारा मूड ऑफ होता है, कभी ऑन होता है। तो ओकेजनली अच्छा होता है, ओकेजनली बुरा होता है, राइट। ऐसे ही हमारी ज़िंदगी। तो कभी हमारा ऑफ होता है मूड, कभी ऑन, ऐसे से याद कर लेना गाइस। तो कभी हमारा मूड ऑफ होता है, कभी ऑन होता है, कभी ऑफ होता है, कभी ऑन होता है, यही चल रहा है ज़िंदगी में आजकल, राइट। तो ओकेजनली। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस, चलिए, to take with a grain of salt, है ना गाइस, हिंदी में मुहावरा इससे related, to take with a grain of salt, क्या आंसर होगा?
To take with a grain of salt to make more palatable, है ना, तो सा-, खाने में और नमक डाल देना, पैलेटेबल टेस्टी बना देना, to make a small quantity of, to take something meaningful, to accept with misgiving. <clears throat> तो हम कहते हैं दाल में कुछ तो काला है, है ना, दाल में कुछ तो काला है, है ना, तो वही है grain, take grain with, to take with a grain of salt में इस तरह से ये कुछ तो गड़बड़ है, दया दरवाजा तोड़ो, ओके, दाल में कुछ तो गड़बड़ है, कुछ तो गड़बड़, दाल में कुछ काला है, दया दरवाजा तोड़ो। तो that to accept with misgiving means दाल में कुछ काला लगना, है ना, दाल में कुछ काला लगना। गॉट इट? चलिए गाइस, तो।